दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से aro का mock test नंबर सिक्स करेंगे। UPPSC ro 2016 का एग्जाम जो कैंसिल्ड हो गया था, उसके री एग्जाम पर आधारित mock test होगा, यानी सिलेबस रहेगा 2016 का। इसमें reasoning और gs के questions हैं। ये टेस्ट हमेशा की तरह बाइलिंगुअल रहेगा, UPSC, UP, UPPCS के लिए, uppcs के विभिन्न एग्जाम के लिए, बीपीएससी प्री और मेंस के लिए। हम चला रहे हैं कई सारे क्रैश कोर्सेज और ये दो गिवन नंबर है हमारे, आप इन पर बात कर सकते हैं और इन कोर्सेज के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सारे अपडेट्स हमारी आपको मिलते रहें तो आप हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर लीजिए अब study for civil services को। पहला हमारा question gs से होगा। 27 नंबर सवाल में बताना है कि तुर्क शासकों ने मालवा और गुजरात पर अधिकार क्यों किए थे, क्या कारण थे जिनके कारण उन्होंने मालवा और गुजरात पर अधिकार किए। और जहां पर हम तुर्क शासकों के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर गजनी का नाम आएगा, गजनी घोरी का नाम आएगा। तो इसमें है कि ये एरिया जो है फर्टाइल थे, ठीक है, फर्टाइल थे बिल्कुल। उसके बाद जो है खंबात कैम्बे पोर्ट था, जिससे काफ़ी फिजिबल था कि चाइना से, अफ्रीकन कंट्रीज से, गल्फ कंट्रीज से व्यापार चला जा सके, करेक्ट है। उसके बाद जो है एग्जिट रूट ये हो सकता था गुड्स के लिए, गंगा घाटी से आने वाले गुड्स के लिए एक एग्जिट रूट का काम कर सकता था ये रीजन, ठीक है, करेक्ट है। यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं ये कारण थे जिसके कारण तुर्क शासकों ने मालवा गुजरात पर आक्रमण किया और यहाँ पर अधिकार जमाया। 28 नंबर question, पहला स्टेटमेंट है कि अलाउद्दीन के समय भारत के राजस्थान में चौहान वंशजों का शासन था, ठीक है, करेक्ट है। उसके बाद लिखा है कि इसमें रणथंभौर में का शासक राणा सांगा था। राणा सांगा बहुत देर बाद आएंगे। यहाँ पर हमीर देव का शासन था, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ओनली वन। 29 नंबर सवाल, पहला है कि अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर 1301 में हमला किया, उस समय चित्तौड़ का शासक राजा रतन सिंह था। तीसरा है चित्तौड़ पर अधिकार करने के बाद अलाउद्दीन ने खिज्र खान को वहां का शासक बनाया और खिजराबाद उसका नाम रख दिया। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, फर्स्ट वाली इनकरेक्ट है, यहाँ फैक्चुअल मिस्टेक है। 1303 में आक्रमण किया था अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर। हमारा करेक्ट आंसर है यहाँ पर 2 एंड 3 ओनली, डी। question नंबर 30 है कि 14वीं शताब्दी की शुरुआत में बलगाना का शासक राजा राय रामचंद्र था, ये रॉन्ग है, राय कर्ण यहाँ पर शासक था। उसके बाद लिखा है कि 14वीं शताब्दी की शुरुआत में देवगीर का राजा राय कर्ण था, ये भी गलत है, यहाँ पर होना चाहिए राजा राय रामचंद्र। तो इनको अगर हम रिप्लेस कर दें ऊपर नीचे तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएंगी, अभी गलत लिखी हुई है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पर डी, कोई भी सही नहीं है। अगर रिप्लेस कर दें इनके नाम तो सही हो जाएंगे दोनों स्टेटमेंट। निम्नलिखित में से कौन सी झील टेक्टोनिक गतिविधि का परिणाम है? तो टेक्टोनिक गतिविधि से बनी हुई है आपकी वुलर झील, ऑप्शन नंबर सी। महासागरों के उष्णकटिबंधीय वर्षावन के रूप में किसे जाना जाता है? तो tropical rain forest of oceans कहे जाते हैं coral reef, coral reef, option number A.
कोरल ब्लीचिंग के कारण क्या हो सकते हैं? तो कोरल ब्लीचिंग हो सकता है एक्सट्रीम लो टाइड्स के कारण, एक्सपोजर टू सनलाइट के कारण, ठीक है, और ओशन टेम्परेचर के चेंज होने के कारण तो होता ही है। तभी बार बार कहा जाता है कि ग्लोबल वार्मिंग से कोरल रीफ को हानि हो रही है। तो तीनों ही कारण ही हो सकते हैं। तो हमारा आंसर चल जाएगा D, all of the above. किस अधिनियम के तहत भारत में कंपनी के विजित क्षेत्रों पर ब्रिटिश क्राउन की संप्रभुता स्थापित हुई थी? तो सबसे पहले ये हुआ था आ, आपका चार्टर एक्ट 1813 के तहत, ऑप्शन नंबर बी। किस अधिनियम ने सांप्रदायिकता को वैधता प्रदान की थी? ये एक छिपा हुआ question है। एक्चुअली इसका मतलब क्या है, मोटिव है ये पूछने का कि सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल सबसे पहले कब इंट्रोड्यूस किए गए थे? तो मुस्लिमों को सेपरेट इलेक्टोरेट मिले थे 1909 के एक्ट में, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी, इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909। इनमें से कौन सी एक ऑटोनॉमस बॉडी है? चुनाव आयोग ऑटोनॉमस है, करेक्ट है। स्टेट पीसीएस ऑटोनॉमस है, सीएजी ऑटोनॉमस है और यूपीएससी तो है ही ऑटोनॉमस, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। सारे के सारे यहाँ पर ऑटोनॉमस बॉडीज हैं। हल्दी का पीला रंग किस कारण होता है? करकुमिन के कारण होता है, ऑप्शन नंबर बी। हल्दी का साइंटिफिक नेम भी करकुमा लॉन्गा होता है, ऑप्शन नंबर बी। और टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? लाइकोपीन के कारण। निम्न में से किस सब्जी में सर्वाधिक कैल्शियम तत्व मिलेगा आपको? तो सर्वाधिक कैल्शियम मिलेगा आपका फेनुग्रीक में, यानी कि मेथी में, ऑप्शन नंबर बी। पपीते का उत्पत्ति स्थान क्या है, मतलब ये इसका ओरिजिन क्या है? सबसे पहले पपीता उगाया गया था आपका नॉर्थ अमेरिका में, ऑप्शन नंबर डी। भारत में हरित क्रांति का इम्प्लीमेंटेशन जिलेवार कैसे किया गया था? तो जिलेवार योजनाएं चलाई गई थी आईएडीए और आईएएपी, यानी कि इंटेंसिव एग्रीकल्चर डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम और इंटेंसिव एरिया एग्रीकल्चरल प्रोग्राम्स, ये चलाए गए थे। तो ये जिलेवार हरित क्रांति को अचीव कर पाए हम। नंदवंश का अंतिम शासक कौन था? घनानंद या धनानंद, जो भी आप बोल रहे हैं, कई जगह ये घनानंद दिया है, कई जगह धनानंद, ऑप्शन नंबर बी। इनमें से कौन से स्थान, कौन सा स्थान जो है मगध साम्राज्य की राजधानी कभी नहीं बना? कौशाम्बी जो है ये कभी राजधानी नहीं बना मगध की। राजगृह बना है, पाटलिपुत्र तो बना ही है और गिरिवज्र भी बना है शुरुआत में। अनुशीलन ग्रुप्स जो है तीन बने थे, उसमें बताना है हमको कि डाका या ढक्का, ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की? तो ढक्का अनुशीलन समिति की स्थापना की थी पुलिन दास ने, ऑप्शन नंबर बी। संगम साहित्य में कौन शामिल नहीं है? कौन सा वंश संगम साहित्य में शामिल नहीं है? इसमें चोल, चेर, पांड्य हैं, कदम्ब नहीं है। अब हमको ये कमेंट करके बताइए कि कदम्ब शासकों की राजधानी क्या थी?
Gupta dynasty was famous for which of the following? तो गुप्त साम्राज्य निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है इतिहास में? तो इतिहास में प्रसिद्ध है आर्ट एंड आर्किटेक्चर के लिए, option number A. Dudhwa tiger reserve कहाँ पर है? दुधवा टाइगर रिजर्व है आपका उत्तर प्रदेश में, बहराइच लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट में स्पैन करता है, option number B. Uttar Pradesh का मुरादाबाद जिला किस नदी के तट पर बना हुआ है? तो उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद है रामगंगा नदी पर, ऑप्शन नंबर ए। बड़ा ताप थल, थर्मल प्रोजेक्ट ये कहाँ पर है, कहाँ पर लगा हुआ है? बड़ा ताप ताप परियोजना है आपका प्रयागराज में। उसके बाद है उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? ये कथक है, ऑप्शन नंबर डी। सबसे ज़्यादा ट्राइब्स उत्तर प्रदेश में कौन सी पाई जाती हैं? उत्तर प्रदेश में ट्राइब्स पाई जाती हैं थारू, ऑप्शन नंबर ए। और ग्रीन क्लाइमेट फंड कब स्थापित हुआ था? ये यूएनएफसीसी की कैनकन कॉन्फ्रेंस के बाद अस्तित्व में आया था 2010 में, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से किस नदी को दक्षिण भागीरथी के नाम से जानते हैं? तो दक्षिणी भागीरथी के नाम से जानते हैं पंबा रिवर को, option number C. Atal tinkering lab के संबंध में सही कथन बताइए क्या होगा? नीति आयोग ने शुरू किया था 2018 में, करेक्ट है ये। उसके बाद है कि ये सारे स्टूडेंट के लिए है जो 18 वर्ष से कम के हैं, ठीक है, ये भी करेक्ट है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर, मतलब स्कूली बच्चों के लिए ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट होगा बोथ सी। नाडू नेडू कार्यक्रम कहाँ पर लॉन्च किया गया है? नाडू नेडू कार्यक्रम है आंध्र प्रदेश का, option number C. World heritage week कब मनाया गया? वर्ल्ड हेरिटेज वीक मनाया गया आपका 2019 में 19 से 25 नवंबर के बीच, option number B. The wasteland atlas 2019 ये किसके द्वारा रिलीज किया गया है? ये रिलीज किया गया मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा, option number A. World Congress on rural and agricultural finances ये कहाँ पर कॉन्फ्रेंस हुई थी? ये हुई थी आपकी न्यू दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी। सिसरी नदी सेतु का निर्माण किस राज्य में किया गया है? सिसरी नदी सेतु बनाया आपका अरुणाचल प्रदेश में, option number B. Option number D. इसका उद्घाटन डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह जी ने किया था और ये सीकांग नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के एफएओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हर साल 5 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है मृदा दिवस, वर्ल्ड सॉइल डे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अग्नि द्वितीय के बारे में बात कर रहे हैं कि इसकी क्षमता जो है 2000 किलोमीटर है, सॉलिड प्रोपेलेंट यूज करती है डिफरेंट स्टेजेस में, ठीक है, ये भी करेक्ट है, आंसर हो जाएगा बोथ सी। अग्नि का शायद पांचवा वर्जन भी आ चुका है, उसकी मारक क्षमता कितनी है आप बताइए कमेंट करके। इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम त्योहार ये कहाँ पर हुआ था? चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल हुआ था शिलोंग में, ऑप्शन नंबर बी। आसियान के रक्षा मंत्रियों की बैठक 2019 कहाँ पर आयोजित हुई थी? ये हुई थी थाईलैंड में, ऑप्शन नंबर सी।
भारत सरकार ने किस वर्ष को दे, किस वर्ष तक दे, देश से टीबी को खत्म करने का लक्ष्य रखा है? टीबी के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है भारत ने 2025 तक, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो है वर्ल्ड टीबी मुक्त हो सकता है, ट्यूबरक्लोसिस फ्री 2030 तक, लेकिन भारत ने इसको बढ़ा लिया है। भारत का कहना है कि 2025 तक ही इसको खत्म कर देंगे हम लोग। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? ये जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। सुशासन सूचकांक 2019 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो गुड गवर्नेंस डे के दिन ये आया था, इसमें तमिलनाडु को टॉप पर रखा गया है, ऑप्शन नंबर ए। में किस यूरोपीय देश ने यूरोपियन यूनियन को छोड़ दिया है? तो ब्रेग्जिट आपने देखा होगा जनवरी मंथ में, जनवरी की अंत में ब्रेग्जिट फाइनली एग्जीक्यूट हुआ था और ब्रिटेन अब हिस्सा नहीं है यूरोपियन यूनियन का, ब्रेग्जिट हो चुका है फाइनली। ब्रेग्जिट की डेट क्या है? एग्जैक्ट डेट पूछी जा सकती है एग्जाम में। 31 जनवरी 2020 को ठीक 11 बजे ब्रेग्जिट हुआ था, ध्यान रखिएगा। फोटोन की खोज किसने की? जिसने फोटोन की खोज की उसी ने वेव नेचर और पार्टिकल नेचर भी बताया लाइट का, तो ये है Albert Einstein, option number B. एक ऑर्निथोलॉजिस्ट का संबंध किससे होगा? तो ऑर्निथोलॉजी जो होती है वो स्टडी ऑफ बर्ड्स है और ऑर्निथोलॉजिस्ट जो होता है वो बर्ड्स की स्टडी करेगा, ऑप्शन नंबर बी। अनुसूचित जनजातियों की संख्या के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो ये है Madhya Pradesh, option number B. Correct statement find करना इकहत्तर में। पहला स्टेटमेंट है कि भारत की जनसंख्या में 2001 से 2011 तक के, मतलब दस, एक दशक में 180 मिलियन से अधिक लोगों की वृद्धि हुई है, ठीक है, करेक्ट है। उसके बाद है कि 2011 के सेंसस में कोई भी शेड्यूल्ड कास्ट जो है अब नहीं फाइंड किए गए हैं अरुणाचल प्रदेश से, ये भी ठीक है। हमारा करेक्ट आंसर है सी, बोथ, बोथ करेक्ट। अब इसमें से गलत स्टेटमेंट कौन सा है वो फाइंड करना। उत्तर प्रदेश का चाइल्ड सेक्स रेशियो है 902, ठीक है, लिटरेसी रेट है सड़सठ दशमलव सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत, अर्बन पॉपुलेशन तेईस दशमलव दो प्रतिशत है, यहाँ पर कुछ और लिखा हुआ है, तो ये वाला इनकरेक्ट है, बाकी डी भी सही है। हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। भारत के कुल निर्यात में सर्वाधिक उत्पाद का अंश क्या है? सर्वाधिक अंश है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का, option number D. National bureau of plant genetic resources, राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन, ये कहाँ पर है? ये लोकेटेड है आपका न्यू दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए। नींबू में डाई बैक रोग किसकी तत्व की कमी के कारण होता है? कॉपर की कमी के कारण हो जाता है डाई बैक डिसीज नींबू में, option number B. Queen of fruit यानी फलों की रानी किसको बोलते हैं? फलों की रानी है लीची, option number B. Coal deposits का सही क्रम क्या है? सर्वाधिक डिपॉजिट किसके पास है? सर्वाधिक है ओडिशा के पास, फिर है झारखंड के पास, फिर है छत्तीसगढ़ के पास। अब आप जल्दी से बता दीजिए कि सर्वाधिक प्रोडक्शन में आगे कौन है, ये तो बता दिया रिजर्व में, ऑप्शन नंबर बी।
यहाँ पर मिस्टेक हो गई मुझसे, अपने आप में कंफ्यूजन। ओडिशा जो है वो प्रोडक्शन में टॉप पर है, हमको रिजर्व में बताना है। रिजर्व में टॉप पर है झारखंड, फिर ओडिशा, फिर Chhattisgarh, option number A. Intensity of light कैसे मेजर करेंगे आप? फोटोमीटर से करेंगे, ऑप्शन नंबर ए। एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होगा? एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होगा? F is equal to M A होता है, ए निकाल लेंगे, A is equal to M by F हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे फॉर्मूला हमारा निकलेगा metre per second square, option number C. जब एक गैस के पात्र में दाब बढ़ाया जाता है तो उसका द्रव्यमान क्या रहता है? द्रव्यमान जो है कांस्टेंट रहता है, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस जगह पर पानी का हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट आपको देखने को मिलेगा? तो हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट उसी का होगा जो सबसे ज़्यादा जो है खराब पानी होगा, Dead Sea, option number B. तो जहाँ पानी सबसे खारा होगा वहीं पर आपको बॉइलिंग पॉइंट पानी का सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। प्रकाश की गति न्यूनतम किसमें होगी? न्यूनतम सबसे ज़्यादा डेंसर मीडियम में होगी, यानी कि सबसे ज़्यादा डेंस जो है उसी में, ग्लास में, ऑप्शन नंबर ए। स्टेथोस्कोप जो होता है, जो डॉक्टर आला लगाते हैं, तो वो किस पर आधारित होता है? ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड पर आधारित है, ऑप्शन नंबर सी, ध्वनि के परावर्तन पर। केमिकल चेंज का उदाहरण कौन सा होगा? केमिकल चेंज जो रिवर्सिबल नहीं है। प्रिज्म से अगर श्वेत प्रकाश गुजारेंगे तो सात रंगों में स्प्लिट हो जाएगा और सात रंगों को किसी तरह कलेक्ट करके अगर हम प्रिज्म से गुजार दें तो वहां पर आपको फिर से व्हाइट लाइट मिल जाएगी। ठीक है, ये फिजिकल, ये आपका जो है फिजिकल चेंज हो गया, ये केमिकल चेंज नहीं है। वेजिटेबल जो है सॉफ्ट हो जाती है कुकिंग के दौरान, ठीक है, तो वो केमिकल चेंज है, वो रिवर्सिबल नहीं है। तो हमारा आंसर हो गया यहाँ पर बी, ये जो है केमिकल चेंज है, बाकी सब आपके फिजिकल चेंज है। आयरन एक्सट्रैक्ट कौन सा है? मतलब आयरन किससे निकाला जाता है? आयरन एक्सट्रैक्ट किया जाता है हेमेटाइट से, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक क्रिस्टल नहीं है? क्रिस्टल आपका डायमंड है, ग्रेफाइट है, क्वार्ट्ज है, लेकिन सल्फर जो है ये क्रिस्टल नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। सबसे ज्यादा कार्बन कंटेंट किसमें होगा? पीट सबसे ऊपरी लेयर होती है, उसमें नहीं होगा, ठीक है। फिर लिग्नाइट नीचे की लेयर होती है, फिर बाइटुमिनस कोल होती है, फिर होती है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट जो होता है प्योरेस्ट फॉर्म होता है, सर्वाधिक कार्बन होता है कोयले में, सर्वाधिक अच्छा जलता है, ऑप्शन नंबर डी है। जितना कोयला नीचे मिलेगा एंथ्रासाइट उतना ही अच्छा कोयला होगा, ठीक है, ज़्यादा कार्बन कंटेंट होगा उसमें। राइबोसोम जो है ये किसमें पाया जाता है? राइबोसोम पाया जाता है आपका न्यूक्लियोप्लाज्म में, ऑप्शन नंबर बी। क्रोमोसोम जो है ये किसका बना हुआ कंपोनेंट है? तो डीएनए, आरएनए, हिस्टोन प्रोटीन तीनों का बना हुआ है क्रोमोसोम। ऑप्शन नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा D, all of the above. पादप वर्गीकरण का अध्ययन क्या कहलाता है? The study of classification of plant is called taxonomy, option number B.
आप हमको कमेंट करके बताइए जल्दी से आज के इस वाले वीडियो का आखिरी आंसर कि टैक्सोनॉमी के जनक किसे बोला जाता है। किसी वृक्ष को अधिकतम हानि पहुंचानी हो तो क्या करेंगे उसका? तो उसकी बार्क को डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, छाल को हटा देंगे तो सर्वाधिक विनाश हो जाएगा उस वृक्ष का। सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन किसमें पाया जाता है? मान लीजिए दस दस यूनिट सबको रख दें तो सर्वाधिक प्रोटीन किसमें निकलेगा? सर्वाधिक प्रोटीन निकलेगा आपके फिश में। फिश जितनी सफ़ेद होगी उतना ही प्रोटीन होता है उसमें। एग, मिल्क, वीट और फिश को कंपेयर करें तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है फिश में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस प्रोटीन के अणु जो है तंतुवत यानी कि फाइब्रस नहीं होते हैं? फाइब्रस मायोग्लोबिन के नहीं होते हैं, बाकी कोलाजन के भी फाइब्रस होते हैं, ट्यूबलिन के भी और एक्टिन के भी। निम्नलिखित में से एंजाइम कौन सा है? ठीक है, एंजाइम है आपका trypsin, option number C. Cerebrum का कार्य क्या है? तो सेरिब्रम जो है ये थिंकिंग सेंटर के रूप में कार्य करता है, ऑप्शन नंबर डी। हर्पीज रोग जो है ये किसके कारण होता है? हर्पीज रोग किस कारक द्वारा होता है? ये होता है वायरस के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। संदूषित जल के माध्यम से निम्न में से कौन सा रोग नहीं हो सकता है? तो जॉन्डिस संदूषित जल के माध्यम से होता है, टाइफॉइड भी संदूषित जल और भोजन के माध्यम से, कॉलरा तो होता ही संदूषित जल के माध्यम से, जो है मीजल्स नहीं हो सकते हैं, ठीक है, मीजल्स का कारण दूसरा है। करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड करना है। ध्वनि प्रदूषण उसे कहते हैं जिसकी तीव्रता 80 से अधिक हो, ठीक है, करेक्ट है। इंटेंसिटी ऑफ साउंड जो है डेसिबल मापते हैं, ये भी करेक्ट है। डॉब्सन यूनिट जो है ये ओजोन से संबंधित है, ये नॉइज पोल्यूशन से इसका कोई लेना देना नहीं है। हमारा आंसर बन जाएगा A one and two only. Radioactive pollution के बारे में कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं? ये म्यूटेशन का कारण बन सकता है, ठीक है, अनुवांशिक परिवर्तन दे सकता है एनिमल्स को, करेक्ट है। उसके बाद ये है कि ये ऑब्स्ट्रक्शन कर सकता है ब्लड फ्लो में, ये भी करेक्ट है, और कैंसर तो हो ही सकता है इससे। तो वन थ्री फोर यहाँ पर करेक्ट है। मिनरल इम्बैलेंस जो है सॉइल में उसका कारण नहीं बनता radioactive pollution, option number C. निम्न में से किस बायोम में उच्च पोषक तत्व युक्त मृदा पाई जाएगी? ऑब्वियसली ग्रासलैंड बायोम में, ऑप्शन नंबर ए। अब इसमें कंट्री और ग्रासलैंड कहाँ कहाँ पर क्या क्या मिलेंगे इससे मिलाना है। तो आपकी हंगरी में मिलेगी पुस्ताज, ठीक है, ब्राज़ील में मिलेगी कैंपोस, और न्यूजीलैंड में मिलेगी कैंटरबरी, और अफ्रीका में मिलेगी सवाना। तो इस तरीके से मैच कर देंगे। आंसर है हमारा डी। चंद्रताल वेटलैंड आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी? ये मिलेगी हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। इकोसिस्टम में प्रोड्यूसर किसे मानते हैं? प्रोड्यूसर मानते हैं ग्रीन प्लांट्स को, ऑप्शन नंबर ए।
वायु प्रदूषण के मापदंडों में कौन कौन शामिल नहीं है? कार्बन मोनोऑक्साइड शामिल है, बेंजीन पीएम 2.5 लेकिन ये कार्बन डाइऑक्साइड शामिल नहीं है। Option number C. Mouling national park कहाँ पर है? माउलिंग नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। अगला question है कि कौन सी जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ग्रीन हाउस गैस आपकी नाइट्रोजन नहीं है, option number D. National tiger conservation authority जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में संशोधन करके लाया गया था। कब लाया गया था? 2006 में, option number C. Mini constitution किसको बोलते हैं? सिंपल सा, सरल सा, रिपीटेड सा question, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। आपको पता है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। संविधान के कौन से भाग में भारतीय निर्वाचन आयोग के बारे में बताया गया है? ये बताया गया है पार्ट 15 में, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय संविधान में बंधुत्व की भावना को किस देश के संविधान से प्रेरित होकर के लिया है? बंधुत्व की भावना ली गई है फ्रेटर्निटी की फ्रांस से, ऑप्शन नंबर ए। अनु, अब ये बताना है अजर्शन और स्टेटमेंट वाला। स्टेटमेंट पढ़ते हैं, फिर अजर्शन मतलब अजर्शन पढ़ते हैं, फिर रीजन पढ़ते हैं, फिर इसमें जो ऑप्शन दिए उसके हिसाब से करते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक भारत को राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है, करेक्ट है। और ये सिस्टम जो है हमने लिया है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से, ये बिल्कुल गलत है। अमेरिका में तो है ही नहीं ऐसा, राज्यों का संघ नहीं है, राज्य अलग हो सकते हैं संघ से। तो हमारे question का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका सी। ए सही है लेकिन आर गलत है, option number C. Correct order of their formation में अरेंज करना है, तो सबसे पहले जो फॉर्म हुआ है उसको पहले रखेंगे। सबसे पहले बना गुजरात, फिर बना आपका हरियाणा, फिर बना मणिपुर और फिर बना गोवा पुर्तगालियों से आज़ादी के बाद। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा one two three four, one two three four, option number C. निम्न में से कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का अंत करता है? तो एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स दिया हुआ है आर्टिकल नंबर 18 में, ऑप्शन नंबर बी। संविधान के नीति निदेशक तत्वों में उल्लिखित पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा का प्रावधान किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है बताना है। तो ये आता है लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल पर आधारित, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में कितने शब्द हैं? तो भारतीय संविधान में शब्द हैं आपके करीब अस्सी हजार, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा कथन यहाँ पर असत्य है? पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि पहली बैठक के पश्चात उपस्थित सदस्यों के बीच से सद, आ, जो है स्पीकर का चुनाव होता है, करेक्ट है। राष्ट्रपति लोकसभा उपाध्यक्ष का चुनाव मतलब उनके निर्वाचन की तारीख तय करते हैं। राष्ट्रपति जो है स्पीकर के चुनाव की तारीख तय करते हैं, डेप्यूटी स्पीकर के लिए नहीं, ठीक है। ये वाला इनकरेक्ट है, बाकी ये वाला भी करेक्ट है, ये वाला भी।
कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? संविधान में राज्य लोक सेवा आयोग के में सदस्यों की संख्या तय नहीं की गई है, ये करेक्ट है, लेकिन ये नहीं है कि जो है वो पैंसठ वर्ष तक रह सकते हैं, वो रह सकते हैं यहाँ पर बासठ वर्ष या फिर पाँच वर्ष जो भी पहले हो। पाँच वर्ष नहीं, एक्चुअली छह वर्ष का कार्यकाल होता है राज्य लोक सेवा के आयोग के अध्यक्ष का, छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष जो भी पहले हो। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर बनेगा सेकंड ओनली, मतलब फर्स्ट ओनली, सेकंड इनकरेक्ट है, फर्स्ट ओनली। सीएजी के बारे में है question नंबर वन वन एट, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कार्य के संबंध में सही क्या है? वह प्रत्येक राज्य के लोक लोक लेखा के से सभी व्यय की लेखा परीक्षा करता है, करेक्ट है। और पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया का पूरा लेखा वो देखता है, ऑडिट करता है एक्सपेंडिचर को, करेक्ट है। हमारा करेक्ट आंसर बनेगा C, both. National development council के चेयरपर्सन कौन होते हैं? प्रेसिडेंट, सॉरी प्राइम मिनिस्टर होते हैं, option number A. National human rights commission के बारे में क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल है? नहीं, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, सांविधिक निकाय, संवैधानिक निकाय नहीं, और इसमें चार मेंबर होते हैं और एक अध्यक्ष होते हैं, तो पांच होते हैं कुल मिला के, इसमें चार ही दिया है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा आपका नन, यानी कि दोनों ही इनकरेक्ट है। निम्नलिखित में से किस विद्रोह में कट्टबोम नायकन नामक व्यक्ति ने भाग लिया था? कट्टबोम नाम नायकन आए थे पडगार रिवॉल्ट में, पंडगारों के विद्रोह में आए थे Kattabomman Naicken, option number C. इनमें से किस जनरल ने, अंग्रेज जनरल ने लखनऊ में अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान दमन किया था? ये है Colin Campbell, option number B. इनमें से हम लोकहितवादी के रूप में किसे जानते हैं? तो ये है Shri Gopal Hari Deshmukh, option number B. इन्हें कहते हैं लोकहितवादी। ये कई बार आ चुका हुआ question है स्टेट पीसीएस में। देव समाज की स्थापना किसने की? देव समाज की स्थापना की थी शिव नारायण अग्निहोत्री ने, option number A. Indian council act अठारह सौ बानवे के बारे में है ये कि इसने सेंट्रल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के साइज को इंक्रीज कर दिया, करेक्ट है। और पहली बार निर्वाचन का सिद्धांत आया था भारत में, ये भी करेक्ट है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर बोथ, सी। मित्र मेला सभा की स्थापना किसने की थी? सावरकर बंधुओं ने की थी, यानी कि आपके गणेश दामोदर सावरकर और विनायक दामोदर सावरकर यानी वीडी सावरकर, तो दोनों ही बंधु यहाँ पर आएंगे, option number C, both A and B. इनमें से किस अधिनियम को सबसे पहले लागू किया गया था ये बताना है। तो इनके ईयर दे रखे हैं यहाँ पर। विध्वंसक पदार्थ अधिनियम आया था 1908 में, राजद्रोही सभा अधिनियम यानी कि सिडिशियस मीटिंग्स एक्ट आया था 1907 में, भारतीय प्रेस अधिनियम आया था 1910 में और फौजदारी कानून अधिनियम आया था 1908 में। हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर बनेगा बी वाला, सिडिशियस मीटिंग्स एक्ट इन अधिनियमों में से सबसे पहले पारित किया हुआ अधिनियम था।
अब इन इवेंट्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सबसे पहले क्या हुआ, सबसे बाद में क्या हुआ? तो सबसे पहले हुआ यहाँ पर ट्रीटी ऑफ सेब्रीस, फिर एक स्पेशल सेशन हुआ कांग्रेस का कलकत्ता में, ठीक है। उसके बाद आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है खिलाफत समिति के द्वारा असहयोग आंदोलन में शामिल होने की बात हुई, ठीक है। उसके बाद हुआ था कांग्रेस, एक मिनट यहाँ पर कंफ्यूजन हो रही है, ऐसे समझते हैं इसको। सबसे पहले देखिए खिलाफत समिति द्वारा असहयोग आंदोलन में शामिल होना कब है? 31 अगस्त 1920। सेब्रीज की संधि हुई थी मई 1920। तो सबसे पहला इवेंट है सेब्रीज की संधि। फिर जो है दूसरा इवेंट होगा केंद्रीय खिलाफत समिति का इलाहाबाद अधिवेशन जून 1920, करेक्ट। उसके बाद है आपका खिलाफत समिति द्वारा असहयोग आंदोलन में शामिल होना, और फिर आखिरी में होगा फोर्थ नंबर पर कांग्रेस का कलकत्ता विशेष अधिवेशन सितंबर 1920। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा C two four one three. Communist party of India की स्थापना कहाँ पर की गई थी? कानपुर में। और कब की गई थी? 1925 में, ऑप्शन नंबर डी। द्वितीय विश्व युद्ध के समय भारत में वाइसरॉय कौन थे? ये थे Lord Linlithgow, option number B. कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्रनाथ टैगोर ने, नामधारी मूवमेंट बालक सिंह का था, करेक्ट, और राधा स्वामी मूवमेंट शिवदयाल का था। देवबंद जो है ये सर सैयद अहमद खान का नहीं था, ये था मोहम्मद कासिम नानोतवी का। तो हमारा आंसर हो गया डी वाला, मतलब डी जो है सही मेल नहीं खाता है। सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ पर है? सलीम चिश्ती की दरगाह है फतेहपुर सीकरी में, ऑप्शन नंबर बी। अब इनको नॉर्थ से साउथ अरेंज करना है लैंडफॉर्म को, तो सबसे पहले होगा आपका भाभर, फिर होगा आपका तराई, उसके बाद होगा आपका खादर, और उसके बाद होगा बांगर। ये जो है करेक्ट ऑर्डर बनेगा। देखते हैं दिया हुआ है टू फोर थ्री वन, ये दिया हुआ है सी में। पंख प्रवाह आपको इनमें से किस रीजन में देखने को मिलेगा? देखने को मिलेगा माउंटेनियस रीजन में, ऑप्शन नंबर ए। रासायनिक कारकों जैसे कि ऑक्सीकरण, जलीकरण तथा कार्बनीकरण के कारण चट्टानों का कमजोर होना और ढीले पड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसको बोलते हैं हम लोग weathering, option number A. Asia और उत्तरी अमेरिका को कौन सा जलडमरू मध्य अलग करता है? यह है आपका Bering Strait, option number A. Bering Strait यहाँ पर स्पॉट कर सकते हैं हम, ये है आपका बेरिंग स्ट्रेट, यहाँ पर पड़ता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं यूएस है और इधर रशिया है, ठीक है। तो इसने अलग किया यहाँ पर एशिया को इधर से।
विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर बसा हुआ शहर कौन सा है? ये है आपका La Paz, option number D. La Paz कहाँ पर है आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। नर्मदा रिवर वैली का हिस्सा कौन सा नहीं है? तो नर्मदा रिवर वैली का हिस्सा राजस्थान नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। ये इसका आखिरी question है कि निम्न में से कौन सा देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका का हिस्सा नहीं बनता है? तो इथोपिया, जिबूटी, सोमालिया बन सकते हैं। केन्या जो है ये नहीं आता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। रफली यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इधर सोमालिया है, ये आपका इथोपिया, ये यहाँ पर छोटा सा जिबूटी और ये इरिट्रिया। तो ये हिस्सा जो है ये बनता है आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका का, तो ये सफ़ेद से दिखाया जा रहा है। बाकी केन्या नीचे है, केन्या इसमें शामिल नहीं है।
तो यहाँ से हम लोग बात करेंगे reasoning सेक्शन के बारे में। पहला question देखेंगे नंबर वन, अगर किसी कोडेड लैंग्वेज में, किसी कोडित भाषा में अगर मार्क को ये लिखते हैं तो आर्मी को क्या लिखेंगे? तो यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि ये अगर वर्ड है मार्क तो एम के बाद एन आ गया, या फिर ऐसे भी समझा जा सकता है कि एम, एम का अपोजिट लेटर है, दो लेटर हैं एल वन एल टू, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट तभी माने जाएँगे जब इनके न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट का सम 27 हो जाए। एम होता है 13, एन होता है 14, तभी ये अपोजिट हुआ। अब ये जो ए है इसको रिप्लेस कर दिया 26 से, यानी ए का न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट ना लिख के इसका जो अपोजिट है उसका लिखा। ए का अपोजिट जेड होता है, उसका न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट 26 होता है। ऐसे ही आर पे आ जाइए तो आर का मतलब होता है 18, 18 में हम क्या जोड़ें कि 27 आ जाए, 9। 9 का मतलब आई, क्या यहाँ पे आई है? बिल्कुल है, ये है आई। अब के को इन्होंने 16 बोला है, के का मतलब है 11, 11 में हम क्या ऐड करें कि 27 आए, तो 16, इस वजह से 16। सेम लॉजिक को अगर हम यहाँ पे लगाएँगे आर्मी में, तो ए का अपोजिट जेड, आर का अपोजिट आई, लेकिन आई हम लिखेंगे नहीं क्योंकि दूसरे नंबर पर हमको न्यूमेरिकल वैल्यू उतारनी है। आई का मतलब 9, उसके बाद एम, एम ना हो के एन होगा बिकॉज एम का अपोजिट एन। उसके बाद वाई का अपोजिट होता है बी, बिकॉज वाई 25, इसमें 2 जोड़ा तो 27, 2 का मतलब बी। अब 2 यहाँ पे नंबर लिखना पड़ेगा, तो आंसर हुआ Z nine N two, option C.
A person goes 30 metre toward south. मान लीजिए इस पॉइंट से उसने चलना शुरू किया, सबसे पहले वो इतनी दूर 30 मीटर आया और यहाँ पे रुक गया। After which he turns to his right. आप ऐसे जा रहे हैं, यहाँ रुक गए आप। अब बताइए आपका राइट कहाँ पे होगा? इधर होगा। और यहाँ जाने के बाद में आप फिर से 30 मीटर ही गए हैं और यहाँ पे आप रुक गए हैं। Then he turns to his left, इधर से ऐसे गए, लेफ्ट मारिएगा तो कहाँ आइएगा? इधर नीचे। और ये डिस्टेंस आपको 20 चलना था, मान लीजिए इतना सा ही डिस्टेंस 20 है। Then he turns to his left, ऐसे आए, इधर से लेफ्ट मारेंगे तो इधर जाएंगे। आप 30 मीटर गए, इसके बाद आप यहीं क्यों रुके, आगे क्यों नहीं गए कि पीछे क्यों नहीं आए? इसका रीज़न ये है कि ये पूरा डिस्टेंस 30 है और ये लाइन इस लाइन के पैरेलल चल रही है, तो ये भी इतना सा डिस्टेंस 30 होगा। उसके बाद हमसे पूछा है how far is he from his starting point. ये स्टार्टिंग पॉइंट था और ये है फाइनल पॉइंट। ये 30 मीटर, इस लाइन को इससे जोड़ेंगे ये 20 हो जाएगा, बिकॉज ये 20 था, 30 20 50, ऑप्शन सी। एक फोटोग्राफ की ओर इशारा करते हुए एक व्यक्ति ने कहा, मेरे ना तो कोई भाई है ना ही बहन, वो अपने घर में इकलौती संतान है जो भी व्यक्ति है, क्योंकि उसका कोई ना ही भाई है ना ही बहन, किंतु उस आदमी का पिता मेरे पिता का पुत्र है, ऐसा कहना है इस व्यक्ति का। ये अगर व्यक्ति है और इसने जिसकी तरफ पॉइंट आउट किया, इशारा किया, वो ये है। इस व्यक्ति का कहना ये है कि ये जो है इसका पिता इसके पिता का बेटा है, तो अगर इसके पिता के इकलौती संतान यही है, इसके अलावा कोई और तो है नहीं, तो इसके कहने का मतलब ये हुआ कि मेरे पिता का पुत्र का मतलब स्वयं मैं, वो स्वयं अपनी बात कर रहा है, तो इसको इस बात से रिप्लेस करना पड़ेगा, उस आदमी का पिता मैं हूँ। ये जो है इस व्यक्ति का पिता अपने आप को बता रहा है। वह किसका फोटोग्राफ दिखा रहा था? अपने बेटे का, तभी तो वो उसको अपना पिता बताएगा ना, मतलब अपने को उसका पिता। सी उस सॉरी ए उसके बेटे का फोटोग्राफ होगा वो, his son's photograph. X is the husband of Y, ये एक्स है, ये पति किसका है? तो वाई का, वाई इसकी पत्नी है और ये दोनों आपस में दंपत्ति हुए। W is the daughter of X, X की बेटी है डब्ल्यू और एक्स की अगर बेटी है तो वाई की भी होगी, बिकॉज ये दोनों पति पत्नी हैं एक्स और वाई।
Z is the husband of W, ये जो W है इसके पति का नाम Z है। N is the daughter of Z, इस Z की बेटी का नाम N है। और अगर N जो है वो Z की बेटी है तो साथ में W की भी होगी, बिकॉज W और Z आपस में दंपत्ति हुए। How is N related to Y, N का Y के साथ क्या संबंध है? अगर आप N के हिसाब से देखें तो उसके पेरेंट्स ये हैं, और उसके पेरेंट्स में अगर उसकी मम्मी की बात करें तो उसकी मम्मी के पेरेंट्स ये हैं। मम्मी के पेरेंट्स को क्या कहा जाता है? नाना नानी। और नाना नानी के आप क्या होते हो? पोते या फिर पोती। एन फीमेल है इस वजह से पोती या फिर नातिन, डी। उसके बाद है कि अगर इसका संबंध इसके साथ है, जैसे चार बटे पाँच, फोर बाई फाइव होता है, लेकिन इन्होंने बताया है उनतालीस। किस लॉजिक के तहत बताया अगर एक बार पता चल गया तो सेम लॉजिक को यहाँ पे अप्लाई करके आंसर निकाला जा सकता है। जैसे ये चार ये तीन, उससे ग्यारह कैसे बन गया? चार तिहाई बारह में से एक कम कर दिया हमने। और ये जो चार इंटू तीन है, इसको ऐसा नहीं लग रहा कि आपने एक से मल्टीप्लाई कराया है, बिकॉज अगर कोई चीज़ अपने आप लिखी है तो उसका इंटू वन भी वही चीज़ होती है, ये आपको पता है। ये इंटू वन यहाँ पे बताने का मतलब ये है कि आगे हो सकता है यहाँ पे छुपा हुआ इंटू टू दिख जाए। जैसे चार और पाँच से उनतालीस कैसे बन गया? पाँच चौके बीस। अब यहाँ पे छुपा हुआ नंबर जो कि हम घर से लाएंगे, इस बार दो लेके आना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पाँच चौको बीस, बीस दूनी चालीस, एक लेस किया तो उनतालीस। पहले घर से हम एक लाए, अब की दो लाए, आगे देखते हैं तीन लाना पड़ता है कि नहीं। पाँच और छः से बनाना है नवासी, तो छः पंजे तीस, अब की बार घर से तीन लाएंगे, तीस तिया नब्बे, एक कम किया तो नवासी। ऐसे ही अब के बार इंटू फोर घर से लाना पड़ेगा, और छः सत्ते बयालीस, बयालीस चौके एक सौ अड़सठ, एक कम किया तो वन सिक्सटी सेवन, एक सौ सड़सठ ए। एक स्टूडेंट है, उसको जितने भी नंबर प्राप्त हुए हैं ना, पूछने पर वो उसका डबल बताता है। मान लीजिए चवालीस नंबर प्राप्त हुए सौ में, तो वो चवालीस ना बता के फ्रॉड करता है, अट्ठासी बता देता है। ऐसा ही कुछ यहाँ पे हिसाब है। मान लीजिए उसके एक्स नंबर आए थे, उसने एक्स का डबल टू एक्स बता दिया। If the sum of his actual and mistakenly spoken marks is forty eight, इन दोनों को मिला के अड़तालीस आता है, यानी तीन एक्स बराबर अड़तालीस, तो एक्स बराबर सोलह। How many marks did he actually get, वास्तव में कितने मिले थे? एक्स मिले थे ना, सोलह। बी।
In a row of students, एक लाइन है जिसमें कई सारे स्टूडेंट लगे हुए हैं। Kamal is twelve from the left and Shyam is eighteen from the right. अगर लाइन इधर से इधर जाती है तो लेफ्ट हैंड साइड से हमें किसकी रैंक पता है? हमें कमल की रैंक पता है जो कि बारह है। राइट हैंड साइड से यानी इधर से हमें पता है श्याम की रैंक जो कि इस समय अठारह है। When they interchange their position, मतलब एक दूसरे की कुर्सी पे आके बैठ जाते हैं। श्याम यहाँ पे है, अब की बार इधर आ गया। कमल यहाँ पे था, अब की बार यहाँ पे आ गया। ऐसा होने से हुआ क्या? Kamal becomes twenty fifth from the left. ये जो कमल है इसकी रैंक लेफ्ट से हो चुकी है पच्चीस। एक बात बताइए, इसी कमल की राइट हैंड साइड से रैंक क्या है? सीधे दिख रही है अठारह। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये जो अठारह रैंक थी इस कुर्सी की थी। जब तक ये कुर्सी श्याम के पास थी तो उसकी राइट हैंड साइड से रैंक अठारह थी, लेकिन जब ये कुर्सी कमल के पास आ गई तो यही अठारह रैंक उसके पास चली गई। लेफ्ट से रैंक question में इन्होंने बता दी पच्चीस है, राइट से हमें दिख रहा है अठारह है। तो पूछा है find the total number of student, जो कि होता है L plus R minus one. Left यानी पच्चीस, राइट से अठारह माइनस वन, because L और आर आपको सेम बंदे के लेने होते हैं। तिरालीस में से एक गया बयालीस, इतने स्टूडेंट थे सी। अगला question है आठ नंबर। इसमें हमको कई सारे इंस्ट्रक्शन दे रखी हैं कि Ramesh is richer than Satish, Ramesh इससे ज़्यादा अमीर है, ये वाला पर्सन उससे ज़्यादा अमीर है। तो सबसे पहले इस टाइप के question में देख लेना चाहिए कि आपसे एग्जैक्टली पूछा क्या जा रहा है। तो who is the richest among them, सबसे अमीर कौन सा है? तो इसको जल्दी करने का तरीका ये है कि चूँकि आपको पता है कि इसमें आपसे पूछ रहे हैं कि सबसे अमीर कौन सा है, तो जो पर्सन सबसे अमीर होगा वो किसी ना किसी से छोटा तो नहीं हो सकता है, लेस वेल्दी तो हो नहीं सकता है किसी ना किसी से। तो जो पर्सन अमीर नहीं हुआ किसी से भी, छोटा पड़ गया, उसको अपनी चॉइस से हम हटा सकते हैं आसानी से। Ramesh is richer than Satish, तो सतीश इससे छोटा हो गया ना पैसे के मामले में, तो सतीश हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि वो सबसे अमीर तो अब हो नहीं पाएगा। But Jaya is less wealthy than Ramesh, यही तो नहीं चाहिए कि लेस वेल्दी हो, तो जया भी आउट ऑफ चॉइस हो गई। Ram is less rich than Jaya but richer than Satish.
राम जो है वो जया से भी छोटे निकल गए। अब यहाँ पे राम अगर चॉइस होती तो अभी तक उसे भी हटा चुके होते, लेकिन फ़िलहाल राम ऑप्शन में है नहीं। रमेश इज़ लेस वेल्दी, बस यही तो नहीं होना है, रमेश भी आउट ऑफ चॉइस हो गए, तो एक ही आंसर बचा नवीन, इसको टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। उसके बाद एक सिंपल सा सीरीज का सवाल है, दो डिजिट का नंबर शुरू में है जबकि सेकंड लास्ट एलिमेंट भी दो ही डिजिट का है, तो सीधे सीधे डिफरेंस आप ले सकते हैं। बयालीस तीस के बीच में बारह का डिफरेंस है, छप्पन बयालीस के बीच में चौदह का, बहत्तर छप्पन के बीच में सोलह का, नब्बे बहत्तर के बीच में अठारह का, तो डिफरेंस जो है वो दो दो से बड़ा है। बारह से चौदह दो से बढ़ गया, फिर चौदह से सोलह हुआ दो से बढ़ गया, इधर भी दो से बढ़ जाएगा, बीस हो जाएगा डिफरेंस। नब्बे में बीस जोड़ने पे क्या आएगा, एक सौ दस बी। दस नंबर सवाल भी एग्जैक्टली उसी टाइप का है, तीन डिजिट के नंबर से शुरुआत हुई है जबकि अंत भी उसी से हुआ है, तो बस सीधे सीधे डिफरेंस हमें ले लेना चाहिए। 132 और 110 के बीच में 22 का, फिर एक सौ छप्पन और 132 के बीच में 24 का, एक सौ बयासी और एक सौ छप्पन के बीच में 26 का, 210 और एक सौ बयासी के बीच में 28 का डिफरेंस हो गया। तो यहाँ भी डिफरेंस दो दो से बड़ा है, इधर भी दो से बढ़ेगा, 28 से 30 हो जाएगा, इस 30 को 210 में जोड़ देंगे तो आंसर आएगा 240 ए। अब इस अल्फ़ाबेटिकल सीरीज को कंप्लीट करिए। सबसे पहले यहाँ से देख लेते हैं कि हमें क्या क्लू मिलता है। तो बी ए के बाद हमें चाहिए सी, इधर देखिए बी ए के बाद सी है तो इधर भी बी ए के बाद सी आएगा। अब यहाँ पे बन चुका है बी ए सी, ये जो बी ए सी है इसके पहले क्या आया है, ए आया है, तो इस बी ए सी के पहले भी इधर ए आएगा। ये बी ए के बाद क्या आना है, सी, सी ए सी आपको शुरू में चाहिए, सी ए सी सिर्फ एक ही ऑप्शन है जहाँ पे ऐसा है बी, इसको टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद 12 नंबर जो है वो न्यूमेरिकल एनालॉगी का सवाल है। अगर रस्ट का संबंध छियानवे सौ सत्तासी के साथ है तो टी एस यू आर का किसके साथ होगा? आसान सा है एकदम। आर का मतलब है 18, लेकिन यहाँ पे 9 क्यों लिखा है? 9 इसलिए लिखा है क्योंकि 18 और 9 मिला के 27 होता है। तो आपको सीधे सीधे न्यूमेरिकल इक्विवेलेंट एक बार फिर नहीं यूज़ करना है, उसका जो अपोजिट एलिमेंट है उसका वाला यूज़ करना है। ऐसे यू में भी आप देखिए, यू 21 होता है लेकिन यहाँ पे 6 दिया है बिकॉज 21 और 6 27 होता है। एस होता है 19, इधर 8 दिया है बिकॉज 19 में 8 जोड़ने पर ही 27 बनता है।
इसी तरह से टी में भी देखिए आप, टी मतलब 20, लेकिन यहाँ पे 7 क्यों दिया है? क्योंकि 20 और 7 27। ये जो टी है इधर 20 ना होके 7 होगा, ये एस है तो 19 ना होके 8 होगा। ये you for 21 लेकिन वो ना होके 6 होगा, आर होता है 18 लेकिन वो ना होके 9 होगा। 7869 बी। उसके बाद 13 नंबर बात करते हैं। 8 13 72 से 117 कैसे बना? हम जानते हैं कि 13 निम्मे 117 होता है। अब ये 9 कहाँ से लाएं? बहत्तर बटे आठ नौ ही तो होता है, तो 9 हमारा यहाँ से आ गया। एक सौ नवासी बटे इक्कीस होता है नौ, नौ सत्ते तिरसठ, बस इतना सा यहाँ पे लॉजिक था। छत्तीस बटे चार नौ, नौ छिंग चौवन, B. If 65% of a number is 21 less than 4/5 of that number, एक तरफ है 65% उसी नंबर का और दूसरी तरफ है चार बटे पाँच जो कि होता है 80%। ये सीधे से पता होना चाहिए कि 80% का मतलब चार बटे पाँच। अदरवाइज आप ये भी कर सकते हैं sixty five by hundred into x minus four by five into x, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इससे सवाल जल्दी बन जाएगा। तो पैंसठ अस्सी के बीच में 15% का डिफरेंस हुआ ना, और वही डिफरेंस 21 के बराबर है। What is that number? 100% मतलब क्या? बिकॉज कोई भी चीज़ शुरू में 100% ही कंसिडर की जाती है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, question मार्क की वैल्यू आएगी इक्कीस गुणे में सौ बटे में पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस। ये पाँच इस सौ को बीस बार में काटेगा, बीस सत्ते एक सौ चालीस ए। उसके बाद है 15 number, which of the following smallest perfect number is a square number of 4 digit. Perfect square बताइए इनमें से कौन सा है, तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। जिसको ये सीधे सीधे याद हो कि 32 का स्क्वायर 1024, तो बस सी को टिक करके आगे बढ़ जाइए। बाकी कोई नंबर स्क्वायर रूट लेने पर आपको इंटीजर वैल्यू नहीं देने वाला है, आप ट्राई करके देख लेना। What will be 10% of 15% of 20% of 500? ये 500 है, उसका 10% पहले चाहिए तो एक बटा दस, बिकॉज 10% का मतलब यही होता है। इसी का 15% चाहिए मतलब तीन बटे बीस, पंद्रह बटे सौ का मतलब तीन बटे बीस, पाँच से ऊपर नीचे काट दिया। 20% मतलब एक बटे पाँच, बीस बटे सौ यानी एक बटे पाँच, बीस पंजे सौ दहम हजार, तो नीचे कुल मिला के दो बचा, तीन बटे दो का मतलब डेढ़, वन पॉइंट फाइव डी।
The minimum number which when divided by these numbers leave no remainder. तो कौन सा सबसे बड़ा नंबर है जो कि सबसे मिनिमम हो? उससे बड़े नंबर भी पॉसिबल हैं, लेकिन सबसे छोटा चाहिए जो कि इन सबसे कट जाए। अगर 36 उसको काटने जाए तो भी कटे, 48 से और 112 दोनों से कटे। वो क्या होता है? इन तीनों का एलसीएम, हमें एलसीएम चाहिए इन सबका। अब ये एलसीएम इतनी आसानी से तो निकलेगा नहीं, हमें करना पड़ेगा प्राइम फैक्टराइजेशन। 36 होता है चार निम्मे, यानी two square into three square. Square और क्यूब की पावर के फॉर्म में लिखना होता है प्राइम नंबर की। 48 मतलब 16 चौके, यानी two raise to the power four into three, सोलह तिहाई मतलब। 112 होता है सोलह सत्ते, two raise to the power four into seven. LCM लेते टाइम जो भी हाईएस्ट पावर वाली चीज़ है वही उठा लेते हैं। जैसे अगर आप दो की बात करेंगे, हाईएस्ट पावर चार है तो इसको सीधे से पिक कर लिया। तीन के केस में हाईएस्ट पावर दो है, उठा लिया। सात तो एक ही है तो सात उठा लिया। Sixteen into nine into seven, सोलह सत्ते एक सौ बारह गुणे में नौ, ग्यारह सौ बीस माइनस एक सौ बारह यानी एक हज़ार आठ। D. In a school the number of boys and girls are in the ratio this. Boys versus girls का रेशियो है चार बटे तीन and the ratio of girls and teachers is eight is to one. Ratio को मर्ज करते हैं, B is to G is to T निकालते हैं, सीधे से निकल जाएगा। यहाँ पे कॉमन वेरिएबल है जी, अब जी जो है वो सेम होना चाहिए। अभी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम सेम कैसे करें। यहाँ पे जी की प्लेस पे आठ और यहाँ पे जी की प्लेस पे तीन, तो तीन और आठ से हम क्या सेम बना सकते हैं, इनका एलसीएम बना सकते हैं जो कि चौबीस होता है। तीन से चौबीस बनाने के लिए इंटू आठ और आठ से चौबीस बनाने के लिए इंटू तीन, तो ये हो जाएगा नया रेशियो। इसका आठ गुना बत्तीस चौबीस, इसका तीन गुना चौबीस और तीन, तो बत्तीस चौबीस और तीन ये हुआ। What is the ratio of all the students and teacher? सारे स्टूडेंट में लड़के लड़कियाँ सब आ जाएँगे, यानी आपको बी प्लस जी और टी का रेशियो चाहिए। तो बत्तीस चौबीस छप्पन और बटे में तीन A. The ratio between Reena's age and Meena's age is three to one. After ten years Reena's age was doubles of Meena's age. दो लोगों के बारे में यहाँ मेनली बात की गई है, एक रीना है तो दूसरी मीना। इनके एज का रेशियो है तीन बटे एक।
अगर रीना तीन साल की हैं तो मीना एक साल की हैं, इस बात का मतलब ये है। लेकिन ऐसा हर बार ज़रूरी हो, ये ट्रू नहीं तो किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसीलिए रीमा की एज हो गई एक्स और मीना की हो गई, सॉरी रीना की एज जो है वो थ्री एक्स हो गई और मीना की एक्स। दस साल बाद क्या होगा, दोनों की एज दस दस साल बढ़ेगी, दोनों की एज दस साल बढ़ा दी। और उस समय जो रीना की एज है वो आपको कब मिलेगी, जब आप मीना की एज में डबल कर देंगे तो। थ्री एक्स और टू एक्स के बीच का डिफरेंस एक्स, दो दहम बीस और दस के बीच का डिफरेंस एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ चुकी है दस। Then what was the ratio between the ages of both five years ago? पहले प्रेजेंट एज निकाल लेते हैं, यानी इस समय जो एज है इनकी, तीन दहम तीस और ये दस। पाँच साल पहले रीना होंगी पच्चीस की और मीना होंगी पाँच की, दस में पाँच गया पाँच। रीना वर्सेस मीना का रेशियो चाहिए ना आपको, पच्चीस बटे पाँच यानी पाँच बटे एक, ऑप्शन बी। ये उन्नीस नंबर question यहाँ पे रह गया था, इसको अभी सॉल्व करते हैं। वन रुपी ट्वेंटी फाइव पैसे एंड ट्वेंटी पैसे coins are there in the ratio this in a bag. एक बैग में कुछ रुपए हैं और जो रुपए हैं बैग में वो 240 हैं, तो किसी बैग में 240 रुपए हैं, लेकिन 240 रुपए आपको तब मिलेंगे जब आपके पास तीन तरीके से रुपए होंगे। एक रुपए के सिक्के होंगे, 50 पैसे यानी आधे रुपए के होंगे, 25 पैसे यानी चौथाई रुपए के होंगे, आधे का भी आधा यानी चौथाई। ये जो एक आधा और एक बटे चार है, ये है वैल्यू ऑफ ईच कॉइन। हर एक सिक्के का मूल्य क्या है, इस बात का रेशियो है एक आधा और चौथाई। अब ये है नंबर। नंबर का मतलब है कि कौन कौन से सिक्के कितने कितने हैं। एक रुपए के सिक्के अगर पाँच हैं तभी आधे रुपए के छः हैं और चौथाई रुपए के आठ हैं। और तीसरी चीज़ यहाँ पे हो जाएगी टोटल वैल्यू। टोटल वैल्यू क्या होती है? Value of each coin into number of coins. ऐसे ऐसे कितने सिक्के हैं और हर एक सिक्के का मान कितना है, इनका मल्टीप्लिकेशन आपको टोटल रुपए में वैल्यू दे देगा। जैसे एक रुपए के पाँच सिक्के हैं तो टोटल रुपए पाँच इक्कम पाँच, आधे रुपए के छः सिक्के हैं मतलब छः गुणे आधा तीन, चौथाई रुपए के आठ सिक्के हैं मतलब eight into one by four, दो रुपए होंगे आपके पास। आपके पास कितने रुपए हैं? पाँच तीन आठ दो दस, हम लोग के अकॉर्डिंग हमारे पास दस रुपये हैं, लेकिन सवाल के अकॉर्डिंग दो सौ चालीस हैं, यानी एक यूनिट की वैल्यू हो जाएगी चौबीस। आपको यहाँ पे जो कुछ भी चाहिए चौबीस गुना करके आपको आसानी से मिल जाएगा। Then what is the number of twenty five पैसे कॉइन? पच्चीस पैसे को वाले कॉइन का नंबर चाहिए आपको, जो कि ये है छः। तो चौबीस छिंग, सॉरी पच्चीस पैसे वाले चाहिए ना, मतलब चौथाई रुपए, ये आठ, आठ का चौबीस गुना लेना पड़ेगा, जो कि हो जाएगा चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे B. The ratio of age of father to the age of son is this. ये फादर है, ये सन, फोर एक्स और एक्स, इनकी एज हमने ये मान ली। The product of their age is one ninety six, इन दोनों की एज को गुणा करिएगा तो एक सौ छियानवे मिलेगा। चार से इसको दोबारा लिख लेते हैं, ये शिफ्ट हो गया, फोर एक्स इंटू एक्स बराबर वन नाइन्टी सिक्स। चार से काटेंगे चार चौक सोलह, चार निम्मे छत्तीस, एक्स स्क्वायर बराबर उनचास, तो एक्स बराबर सात। What will be the ratio of their ages after five years? सात चौक अट्ठाईस और सात, ये फादर और सन की रियल एज है, फोर एक्स और एक्स, यही तो रेशियो था। तो सात चौक अट्ठाईस और सात इक्कम सात, पाँच साल बाद क्या होगा? फादर होंगे तैंतीस के, अट्ठाईस पाँच तैंतीस, सन होगा बारह का, सात पाँच बारह, तैंतीस बटे बारह, तीन ग्यारह बार में गया, तीन चौक बारह, ग्यारह बटे चार, option C. In a music class twelve students can play flute. संगीत की एक क्लास में बारह स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि बांसुरी बजा सकते हैं, ग्यारह ऐसे हैं जो कि गिटार बजा सकते हैं और दस ऐसे हैं जो कि वायलिन। तो किसी क्लास में तीन तरीके के स्टूडेंट हैं। सर्कल थोड़े बड़े बनाने पड़ेंगे। इस सर्कल में वो आते हैं जो कि बांसुरी बजाते हैं, फ्लूट। इस सर्कल में वो आते हैं जो कि गिटार बजा सकते हैं, जी। और इस सर्कल में वो आते हैं जो कि वायलिन बजा सकते हैं, वी से हमने रिप्रेजेंट किया है। फ्लूट वालों के सामने बारह लिखेंगे, बाहर इस वजह से बारह को हमने रखा है क्योंकि इन बारह में ऐसे स्टूडेंट हो सकते हैं जो कि बाकी दो वायलिन और गिटार भी बजाते हों, दो या फिर दो में से एक। ऐसे ही गिटार के केस में भी संभव है, इस वजह से गिटार की वैल्यू जो ग्यारह है उसको बाहर, और जो वायलिन की वैल्यू दस है वो भी बाहर। Six student can play flute.
as well as guitar. छः स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि गिटार और बांसुरी दोनों बजा सकते हैं। ये गिटार का सर्कल है ये वाला मतलब, और ये सर्कल है फ्लूट का। इन दोनों के बीच का कॉमन पार्ट क्या है? ये, जिसको मैं अभी अभी आपको कलर करके दिखा रहा हूँ अपने कर्सर द्वारा। ये कॉमन हिस्सा जो है उसकी वैल्यू है छः, जिसमें से three out of these can also play violin. ये जो छः स्टूडेंट है ना, ये वाले, इनमें से तीन ऐसे निकले जो कि वायलिन में भी आते हों, मतलब इसमें भी आते हों। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि तीन स्टूडेंट ऐसे निकले जो कि बांसुरी और गिटार तो बजाते ही थे, साथ में वायलिन भी बजाते थे। इसका मतलब तीन इंस्ट्रूमेंट एक साथ बजाने वाले तीन हैं। तीनों सर्कल का कॉमन पार्ट क्या है? ये वाला, इसके अंदर हम तीन रखेंगे। अब ये टोटल चीज़ जैसा मैंने पहले बताया छः थी, जिसमें तीन यहाँ पे आ चुकी है, तो यहाँ कितनी आएगी? बाकी की छः माइनस तीन यानी तीन। I think सबको समझ में आ गया होगा। Three student can play only guitar. Only guitar मतलब ये वाला पार्ट, इसमें कितने स्टूडेंट आएँगे? तो तीन। अब गिटार वाले कुल मिला के कितने थे? ये पूरी चीज ग्यारह, जिसमें तीन तिया नौ यहाँ पे आ चुका, तो यहाँ बाकी का दो आएगा। Four student can play only violin, सिर्फ वायलिन यानी ये वाला पार्ट, इसमें कितने स्टूडेंट आएँगे? चार। ये पूरी चीज़ कितनी थी? दस। चार तीन सात दो नौ यहाँ पे आ चुका, तो बाकी का एक इधर आएगा। इस पूरी चीज़ की वैल्यू कितनी थी? बारह, उसमें से तीन तीन छः एक सात यहाँ पे आ चुका, तो बाकी का पाँच इधर आएगा। How many students can play only flute? ये पाँच आपको सीधे सीधे दिख रहा है। B, the average of fifty numbers is thirty eight. पचास नंबर का औसत अगर अड़तीस है तो पचास नंबर की टोटल वैल्यू कितनी होगी? पचास गुणे अड़तीस, because सम बराबर होता है एवरेज इंटू नंबर। एवरेज अपने पास सीधे सीधे अड़तीस है और कितनी संख्या है तो पचास है। पचास गुणे अड़तीस यानी उन्नीस सौ। अब ये उन्नीस सौ क्या है? Sum of fifty numbers, पचास नंबर टोटल मिला के उन्नीस सौ के बराबर वैल्यू देते हैं। If two numbers forty five and fifty five are removed, दो नंबर जो कि पैंतालीस और पचपन थे, कुल मिला के कितने थे? पैंतालीस पचपन सौ, यानी दो नंबर का sum, sum of two numbers, ये अपने पास सौ है। अब अगर इन दोनों इक्वेशन को लेस करें तो पचास नंबर के सम में से दो नंबर का सम चला जाएगा, तो अड़तालीस नंबर का सम अपने पास रह जाएगा, जो कि कितना होगा, 1900 माइनस 100, 1800। बाकी के जो 48 नंबर है ना, उनका सम 1800 है। और आपसे पूछा जा रहा है the average of these remaining numbers, इन्हीं का एवरेज पूछा जा रहा है। तो सम पता हो, एवरेज निकालने के लिए क्या करते हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड, 48 से डिवाइड। इसको हम किससे काटें, सिक्स एट जा सिक्स थ्री हंड्रेड जा, तीन सौ बटे आठ होता है साढ़े सैंतीस, तीन सौ बटे आठ यानी डेढ़ सौ बटे चार, वही साढ़े सैंतीस बी। अक्टूबर महीने में मोटरसाइकिल की बिक्री इस बात पे डिपेंड करती है कि पिछले कुछ महीने में मॉनसून कैसा रहा है, अच्छा रहा है कि ख़राब रहा है। अक्टूबर होता है 10वां महीना, तो इससे पहले के जो बाकी के 9 महीने हैं ना, इसमें मॉनसून का नेचर कैसा रहा है, इस बात पे डिपेंड करती है मोटरसाइकिल की बिक्री। और ऊपर से लिखा है how good the monsoon has been, जितना ज़्यादा अच्छा मानसून रहेगा, जितनी ज़्यादा वर्षा होगी, मोटरसाइकिल उतनी ज़्यादा बिकेंगी। कुल मिला के कहने का मतलब ये है। इस वर्ष देश के अधिकांश क्षेत्रों में वर्षा आशा से अधिक हुई है, यानी रेनफॉल बहुत अच्छा हुआ है। और मानसून अच्छा कब माना जाता है? जब रेनफॉल ज़्यादा हो, जब बारिश ज़्यादा होती है तभी कंसिडर किया जाता है कि मानसून बहुत अच्छा रहा है। तो सीधे से ये बात ये समझ में आती है कि ऊपर दिया हुआ था कि अगर मानसून अच्छा है तो मोटरसाइकिल ज़्यादा बिकेंगी। यहाँ से हमें ये समझ में आया कि बारिश ज़्यादा होने की वजह से मानसून अच्छा रहा है तो कुल मिला के मोटरसाइकिल ज़्यादा बिकेंगी। हमसे यही पूछा जा रहा है कि चारों ऑप्शन में से कौन सा कंक्लूजन सही रहेगा। तो मोटरसाइकिल ज़्यादा बिकने का मतलब क्या है कि कंपनी को ना तो मोटरसाइकिल के रेट बढ़ाने पड़ेंगे ना घटाने पड़ेंगे। अगर वो कुछ भी ना करें तब भी उनकी मोटरसाइकिल ज़्यादा बिकेंगी। ये बात कहाँ पे दी गई है वो देखना पड़ेगा। Companies will increase the price of motorcycle, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। क्यों बढ़ाएँगे वो लोग? अगर बढ़ा देंगे तो हो सकता है बिक्री गिर, गिर भी जाए, ये गलत। Company will reduce the man power, इसकी तो बात ही नहीं कर रहे हैं कि उनको नए रिक्रूटमेंट करने चाहिए या फिर पुराने वर्कर को भगाना चाहिए, गलत। जब मोटरसाइकिल बिकेगी तो कंपनी के पास पैसा ज़्यादा आएगा ना, तो कॉस्ट कर्टेल करने का सवाल ही नहीं उठता, यानी खर्चा बढ़ाने का सवाल उठता ही नहीं है। The company revenue will increase even if the price remains unchange. अगर आप कीमत नहीं भी बढ़ाते हैं तो भी मोटरसाइकिल आप ज़्यादा वैसे ही बेच ले रहे हैं। बस यही तो बात यहाँ से सही है। ऑप्शन ये सी है, इसको टिक करके आगे बढ़ जाएँगे। डी क्यों गलत होगा? बिकॉज वहाँ पे लिखा हुआ है कि the market share of each of the companies will increase. Market share की तो बात ही नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, सिर्फ ये बताया है कि सेल्स बढ़ जाएगी। मार्केट शेयर का नेचर कैसा होगा उस बारे में बात हुई नहीं है।
If the first May is Tuesday, एक मई को मंगलवार था तो बताइए एक जून को क्या होगा? अगर एक को मंगलवार था तो सात दिन बाद आठ को, उसके सात दिन बाद पंद्रह को, उसके भी सात दिन बाद बाईस को और बाईस के भी सात दिन बाद उनतीस को भी ट्यूसडे ही रहा होगा, बिकॉज कोई भी दिन हर सातवें दिन रिपीट मारता है। उनतीस को अगर मंगल था तो तीस को बुध था, इकतीस को शुक्रवार था, इनफैक्ट गुरुवार था, तो एक को शुक्रवार होगा, ऑप्शन बी फ्राइडे। उसके बाद स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट का सवाल है, Education is meaningless unless school does not attain social equality. जब तक स्कूल सोशल इक्वालिटी पे जोर नहीं देगा तो वहाँ पे दी जाने वाली शिक्षा व्यर्थ है एकदम से। सोशल इक्वालिटी का मतलब ये है कि क्लास में किसी भी जात के लोग हों, किसी भी धर्म के लोग हों, कैसे भी रंग के लोग हों, कैसी भी हाइट के लोग हों, कैसी भी भाषा बोलें, सबको एक साथ बैठा के समान रूप से शिक्षा सबको देनी पड़ेगी जितने भी टीचर हैं, और स्कूल को सबके बैठने की व्यवस्था भी ऐसे ही करवानी पड़ेगी। अगर ऐसा नहीं होता है तो स्कूल की मेंटेलिटी तुच्छ मानी जाएगी और वहाँ पे जो शिक्षा दी जाती है उस पर भी सवाल उठेंगे ही उठेंगे। तो अगर कोई ये बात सुनेगा तो क्या बोलेगा, हाँ कि ना? तो मेरे ख्याल से ये हाँ बोलेगा और ये कहेगा कि सोशल इक्वालिटी का महत्व है। और क्या महत्व है अभी दस सेकंड पहले आपको बताया, रिवाइंड करके देख लीजिए। तो पहला आर्गुमेंट है the social equality among students in the school is necessary for effective teaching. Effective teaching का मतलब ये है कि वहाँ पे जो शिक्षा है उसका महत्व आगे हो, ऐसा नहीं है कि उस पर डाउट होने लगे कि जब आपके फंडामेंटल ही नहीं क्लियर हैं तो आप सब्जेक्ट पढ़ा के भी क्या साबित कर लोगे। लाइफ के प्रति जो भी बेसिक जो संस्कार होते हैं कि सब एक समान है, शिक्षा सबका अधिकार है, ये सब चीज़ें होनी चाहिए। तो ये बात एकदम से सही है। There is no relation between social equality and education of student. अगर ऐसा रिलेशन नहीं होता तो ऊपर बात ही क्यों की जाती, कोई नो नहीं बोलेगा इसमें कभी, ये गलत। तो ओवरऑल आंसर हमारा ये होगा कि सिर्फ पहला आर्ग्यूमेंट सही है, दूसरा गलत है। Only first is strong, A.